ब्रीजी मोहन योग केंदर में आप सबका स्वागत करते हुए और खड़े होकर के पाधहस्तासन किरिया को हमें 21 बार करना है और इस अभ्यास को करने से क्या-क्या फायदा मिलेगा हम फायदा भी बताएंगे और अभ्यास भी कराएंगे तब तक आप हमसे जुड़े राने क के लिए ब्रीजी मोहन योग चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेट्स और सेर जरूर करें आपको सबसे पहले खड़े हो जाना है खड़े होने के बाद दोनों पैरों को आपस में सटा लेना है यदि आपका सरीर बैलेंस में नहीं आए तो थोड़ा सा पैर को फैला भी सक करना है अराम से और आगे की तरब धीरे-धीरे आपको जुकना है आगे जब ले जाएंगे तो माथा को घुटना में सटाने का प्रयास करेंगे बहुत अचा धीरे-धीर उपर उठाईए सास बरते हुए ध्या नहीं रखना है कि आपकी केहुनी नहीं मुड़े पीछे जा जी तब तक मैं कुछ लाब बता देता हूँ इस अभ्यास को करने से आपको कभी कमर दर्द नहीं होगा कभी घुटना दर्द नहीं होगा कभी पेट बाहर नहीं निकलेगा गरबासे अमासे पितासे छोटीयात बढ़ियात लीबर किड़नी गरबासे ये सारे अंगों को ए किसी बैक्ति को कमर दर्द है अभी बर्तमान में वह बैक्ति आगे जुकने वाला अभ्यास नहीं करना है नहीं तो उनका कमर दर्द बढ़ जाएगा अब इसकी सुरुवात करते हैं गिंती के साथ चलि एक मुस्कुराते हुए यह तो अभी बोनस में हो रहा था मैं तो बताई रहा था कि कैसे किया जाता है और बाहन जी को लगा कि मैंने लास्टे हो गया चलिए स्टार्ट करिए एक दो पुरा पीछे जाए तेर मत्वा को सटाईए बहन जे ठेहुनवा में तेर चार पांच छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा धीरे-धीरे कफ़णा करिए ग्यारा बार अराम से दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा अब पैर को फैला लेजी इसका दूसरा इस्टेप ले लेंगे पैर को थोड़ा फैला देते हैं दो फिट की दूरी और हाथ को पुरा पीछे ले जाए और दोनों हथेली को अपने पैर के गयब से पीछे की तरफ ले जाना होता है ये पहले बाले से बहुत आराम वाला आसन है ये देगे कितना सुंदर अभ्यास एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नौ सास भरते हैं उपर साथ छोड़ते हैं नीचे दस एगारा बारा एकका इस भार के वाल करते हैं तेरा, चौदा, पंदरा, सुल्ला, सत्रा, अठारा, उन्नेश, दीश और यहां एककईश रुख जाईए